मैं गुरविंदर एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bass chak properties पे। दोस्तों आज जो मैं घर आपको दिखाने जा रहा हूं बिल्कुल एयरपोर्ट रोड मोहाली के पास आपको मिलने वाला है। आपका अपना घर जड़ से आपका रहने वाला और हाईवे से या सॉरी एयरपोर्ट रोड से महज आपका जो डिस्टेंस रहेगा 150, शायद ही 150 मीटर का आपका डिस्टेंस रहने वाला है। और घर आपके सामने है, बेहद शानदार है, Double story घर है और बिल्कुल एक यूनिक डिज़ाइन के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया हुआ है। और जो डिज़ाइन अभी आप बाहर से देख रहे हो और उससे कहीं बेहतर आपको अंदर से नज़र आने वाला है। तो दोस्तों पहले हम बाहर की तरफ अच्छे से नज़र घुमा देते हैं। इसका जो फ्रंट रहने वाला 21 फीट का फ्रंट रहेगा और 21 फीट के फ्रंट के अंदर काफ़ी अच्छा काम आपको नज़र आएगा। जब आप ऊपर की तरफ देखेंगे आप देखेंगे कि उल्टा एल शेप आप ऊपर से नीचे एक तरफ एंगल आ रहा है। उसके अलावा जो है थोड़ा सा रेक्टेंगुलर शेप है लेकिन उसको साइड से राउंड कर दिया। यूजली आपने देखा होगा कि जब यहाँ पर रेक्टेंगल बनाया जाता है इस बालकनी वाले एरिया के अंदर वो सीधा सीधा बना दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर एजेस को मोल्ड किया हुआ है, एक अच्छा डिज़ाइन यहाँ पर दिया है। आप समझते हैं जब ये डिज़ाइन को करते हैं, चेंजेस करते हैं, वहाँ पर बिल्कुल चीज़ें अलग हो जाती हैं, वहाँ पर कारीगर बिल्कुल अलग आ जाते हैं। उसके बाद स्टेनलेस स्टील आपको मिलता है, ग्लास फिनिश आपको मिलती है, प्लस फ्रंट जो आपका बिल्कुल टाइल्स के साथ कवर किया है, चाहे वो ऊपर हो और वो चाहे नीचे हो। ड्यूल टोन आपको पूरा टाइल के अंदर मिलने वाला, लेकिन बहुत अच्छा कलर कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर मिल जाता है। ये बिल्कुल अलग चीज़ है। और उसके बाद जब हम नीचे की तरफ आते हैं तो आपको एक तरफ जो है एरिया आपको मिल जाता है आपके अपने घर के सामने, जो गार्डन जिसे कहते हैं हम। और जो यूजली आपने देखा होगा कि इस सेगमेंट के अंदर आपको ये गार्डन जो होते हैं बहुत रेयर मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको जगह मिल रही है आपके अपने गार्डन के लिए। और यहाँ हमारा रैंप, और रैंप के साथ आपका मेन एंट्रेंस डोर। और दोस्तों डोर के भी आप देखें कि दोनों तरफ जो है पिलर हम लगा के दे रहे हैं आपको, सॉरी पिलर्स आपको मिल जाएंगे। टाइल वर्क इसके ऊपर काफ़ी अच्छा होगा और टाइल वर्क के मैचिंग ही आपको गेट के अंदर HLP sheets आपको मिलने वाली हैं। तो हर चीज़ को बड़े अच्छे वे के साथ कॉम्बिनेशन बनाकर कलर्स का उसको वहाँ पर प्रेजेंट आपको मिलने वाला है। तो आयरन गेट है, तो दोस्तों ओपन करते हैं। और दोस्तों ओपन करते ही हमारे पास काफ़ी अच्छी खासी पार्किंग एरिया हमारे पास यहाँ पर आ जाता है। आप देख सकते हैं 10 फीट की यहाँ पर विड्थ रहने वाली है और लगभग ये 14 फीट की इसकी जो रहेगी लेंथ यहाँ पर रहेगी। तो मैं इतना कह सकता हूँ आपकी जो मिड साइज सिडान होती है वो बहुत आराम से आएगी, सेगमेंट भी वही है आपका। और इन केस आपको लगता है कि आपकी बड़ी वाली सिडान है तो आपको गेट को थोड़ा सा एक्सटेंड करना पड़ेगा, लेकिन आ जाएगी, बेफिक्र रहिए, आपको ज़्यादा परेशानी की दिक्कत नहीं होने वाली यहाँ पर। उसके बाद ठीक यहाँ पर हमारा जो है टू व्हीलर की पार्किंग आ जाती है, जहाँ पे इजीली जो है आप अपने टू व्हीलर्स को पार्क कर सकते हैं। और इसी के सामने जो है आपकी बड़ी विंडो आपको नज़र आएगी जो कि फुल साइज़ की है, एक अच्छी लुक आपको मिल जाती है। विंडो के दोनों तरफ आप देखेंगे तो आपको जो है टाइल वर्क पूरा प्रॉपर मिलने वाला है। इसके अलावा इस बड़ी सी विंडो के नीचे भी आपको जो है पूरा टाइल यहाँ पर मिलने वाली है। अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज आपको मिलेगी। इसके अलावा <clears throat> जो आपकी रूफ है वहाँ पे आपको वाटर स्टोरेज मिलेगी। और इसको और शानदार लगे या फिर शाम के वक्त इसकी जो लुक्स है वो बेहतर से बेहतरीन लगे, हमने लैंप्स को हर जगह लगाया हुआ है यहाँ पर।
तो दोस्तों वापस हमारे मेन पार्किंग की तरफ, और पार्किंग की तरफ इस तरफ आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर डिज़ाइंस आपको नीचे से तरफ आते हुए नज़र आएंगे और लैटिट्यूड डिज़ाइंस आपको यहाँ मिल जाएंगे। ऊपर आपको जो है 3 छोटे से बल्ब्स आपको नज़र आएंगे, या फिर आप कह सकते हैं छोटे छोटे लैंप आपको नज़र आएंगे। और जब शाम को इसकी लाइट नीचे की तरफ पड़ती है वो वाकई बड़ी अच्छी यहाँ पर नज़र आती है। और ऐसे ही हमने 2 डिज़ाइंस किए हैं। इसके अलावा सीलिंग पर आपको जो है लैंप्स आपको नज़र आएंगे और लैंप को लगाने से पहले वहाँ पे ब्लॉक्स का डिज़ाइन यहाँ पर किया गया है, जो कि पॉलिश करके हमने वुड को यहाँ पर लगाया हुआ है। और घर के अंदर तकरीबन सारी जगह पर जो है विनर या फिर टीक प्लाई का यूज़ यहाँ पर किया गया है। उसके बाद हमारी जो है स्टेयर्स आ जाएंगी, जहाँ पर स्टेनलेस स्टील आपको मिलने वाला है और प्लस आपकी ग्रेनाइट के स्टेप्स आपको मिलने वाले हैं। तो इसके साथ हमारा मेन एंट्रेंस डोर जो कि बिल्कुल यहाँ पर आपको मिलेगा, 8 फीट की हाइट रहेगी, शानदार दरवाज़ा है। आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छे डिज़ाइंस यहाँ पर मिलने वाले हैं, ग्लास फिनिश इसके अंदर आपको मिल जाती है और रेक्टेंगल्स के ऊपर भी पूरा प्रॉपर पॉलिश आपको यहाँ पर मिलेगा। काफ़ी सॉफ्ट टच है ताकि आप जितनी बार भी अपने दरवाजे को हाथ लगाएं आपको एक अच्छी फीलिंग आए। तो हम जैसे इसे ओपन करते हैं तो हम घर के अंदर अपने एंटर करते ही हमारे सामने आता है हमारा ड्राइंग और डाइनिंग एरिया। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर जो स्पेस है 20 फीट की स्पेस हमें पूरी प्रॉपर मिल जाती है। और सिंपली मैं 20 फीट की बात नहीं यहाँ पर करूँगा क्योंकि इस 20 फीट को बहुत ग्रेसफुल यहाँ पर डिज़ाइन यहाँ किया है। तो आप देखेंगे ये डिज़ाइन, ये वॉल की बात करें तो इसके ऊपर एक अच्छे ब्लॉक्स का डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। फ्रेम्स आपको यहाँ पर नज़र आएंगे जो कि वाइट कलर के साथ आपको दिए गए हैं। इसके अलावा पीओपी के साथ यहाँ पर डिज़ाइन आपको मिलेगा जिसके साथ आपका जो फ्रेम है उसको तराशा गया है। तो ये बहुत कम हमें देखने को मिलता है क्योंकि चीज़ें अलग होती है, एक बराबर ही सही तरीके से इसको डिज़ाइन करना भी एक अलग बात होती है। और वैसे ही हमारी जो सीलिंग है, सीलिंग के ऊपर भी काफ़ी अच्छा खासा काम आपको मिल जाएगा। पूरी 20 फीट की सीलिंग आपको वहाँ से यहाँ तक मिलने वाली है। और सीलिंग में भी आप देखेंगे कॉर्नर्स के पास जो है आपका सारी के सारी टीक प्लाई को पॉलिश करके यहाँ पर लगाया गया है। और उसको हेडलाइन देने के लिए आप देखेंगे आउटलाइन उसके साथ आपको नज़र आएगी जो आपकी स्ट्रिप लाइट आपको यहाँ पर नज़र आ रही है। इसके अलावा कंसील लैंप्स आपको पूरे मिलने वाले हैं। तो ड्राइंग एरिया की खाली बात करें तो वाकई काफ़ी अच्छे तरीके से इसको डिज़ाइन किया। और यहाँ से आपकी जो बाहर की विंडो वो आपको नज़र आएगी जो कि काफ़ी बड़ी है, जो हम पहले देख रहे थे, जिसकी लुक्स काफ़ी अच्छी खासी हैं। और सारा दिन यहाँ से लाइट आपके घर के अंदर आने वाली है। तो ड्राइंग के साथ ही आपका डाइनिंग यहाँ पर आ जाएगा, जिसके हाथ आपको टीवी पैनल का डिज़ाइन आपको मिल जाएगा जो कि तकरीबन 6 फीट की हाइट के हिसाब से यहाँ पर डिज़ाइन किया है। और स्टोरेज के साथ साइड में भी आपको यहाँ स्टोरेज आपके लिए रखी है जहाँ पर ग्लास आपको मिल जाता है ताकि छोटी मोटी चीज़ें जो है आपके घर की वो रख लें। क्योंकि तकरीबन ना हमारे घरों में एक आदत होती है, बच्चों की भी आदत होती है, नहीं तो हमारी खुद की आदत होती है कि छोटा मोटा सामान लाया रख दिया, वो ऊपर ऐसे पड़ा रहेगा। टीवी यहाँ पे लगा हुआ लेकिन उसके साथ सेट टॉप बॉक्स अकेला नहीं होगा, 4 चीज़ें और पड़ी होंगी, तो ना बेकार लगे या ख़राब लगे तो वो सारा सामान आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हैं।
और आपके ठीक इस डाइनिंग एरिया के सामने आपकी किचन आ जाती है। तो किचन भी एकदम पूरी ग्रेसफुल आपको नज़र आएगी। डुअल टोन आपको यहाँ मिलेगा, ग्रे और वाइट जो है कॉन्सेप्ट आपको मिलने वाला। और दोस्तों बता दें तो जो चीज़ें आपको यहाँ पर नज़र आ रही हैं एज it is ही आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। तो 8 बाय 7 की किचन आपको मिलेगी। इस घर के साइज़ के हिसाब से या फिर डायमेंशन के हिसाब से काफ़ी अच्छा साइज़ मैं इसको कहता हूँ। ऊपर का एरिया आप देखेंगे पूरे कैबिनेट्स को काफ़ी अच्छे वे के साथ यहाँ पर लगाया गया है और एक अच्छी एग्जैक्ट हाइट के हिसाब से यहाँ पर लगाया गया है। ग्लॉसी लुक आपको बाहर मिलेगा। ओपन करते हैं तो आपके पास जो है हाइड्रोलिक्स यहाँ मिल जाएंगे और अंदर भी आपको लेमिनेशन पूरी प्रॉपर मिलने वाली है। सारी प्रॉपर प्लाईवुड आपको मिलेगी यहाँ पर और प्रॉपर स्टोरेज के साथ आपको ये सारे कैबिनेट्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। और इन कैबिनेट्स के नीचे जैसे आप देखेंगे तो आपको एक फाइन टोन के साथ आपको एक टाइल यहाँ पर पूरी नज़र आएगी, जिसको मैचिंग किया हुआ आपके जो घर के पेंट के साथ। बोन वाइट आपका जो है कलर यहाँ पर रहता है, उसके साथ तकरीबन यहाँ पर जो है इसको मैच किया हुआ है, ताकि जो हल्की सी सूदिंग मेल लुक्स जो होती है वो आपको घर के अंदर पूरी आए। ठीक यहाँ पर आपकी बड़ी सी विंडो के साथ ही आपका जो है सिंक आ जाएगा और ये सिंक साउंडलेस आपका सिंक यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा रोटेशनल टैप्स आपको पूरे प्रॉपर मिलने वाले हैं, जैसे मर्जी आप मूवमेंट कर सकते हो, जैसे बर्तन धो रहे हो या कुछ और कर रहे हो आप, तो बहुत आराम से। बड़ा सिंक है, ज़्यादा बर्तन आपके बड़े आराम से आ सकते हैं, 4-5 बर्तनों के साथ भरने वाला नहीं है, बहुत आराम से आप इसको यूज़ करने वाले हैं। आरओ के लिए अलग से आपको पॉइंट मिलेगा, गीज़र के लिए अलग से पॉइंट आपको मिलने वाला है। इसके अलावा नीचे जो ड्रॉर्स हैं वो आपको पूरे प्रॉपर मिलने वाले हैं। एक ऑर्गेनाइज किचन वाली जो बात होती है वो आपको मिलेगी, प्लस सॉफ्ट स्टोरेज के साथ आपको मिलने वाले हैं। बड़े हो या छोटे हो, हर तरह के आपको जो है ड्रॉर्स यहाँ पर मिलने वाले हैं, ताकि जैसी भी चीज़ें हैं आपकी वो यहाँ पर पूरी आए, वहाँ वो चीज़ें कोई बाहर ना रहें। और जो आपका काउंटर है पूरा प्रॉपर ग्रेनाइट का आपका रहने वाला है। ईजिली आप इस किचन को बड़े आराम से यूज़ करने वाले हो। इस किचन में भी अगर आप सीलिंग की तरफ देखेंगे तो आपको सीलिंग डिज़ाइन एक अच्छा मिल जाता है। तो ड्राइंग है, डाइनिंग है, किचन है, हर जगह जो सीलिंग है और कंसील लैंप्स है उसको पूरा प्रॉपर यहाँ पर यूज़ किया गया है, ताकि लाइट तो आए ही आए, लेकिन आपके घर की जो ग्रेस होती है, जो लुक्स होती है वो ज़्यादा अच्छे से आए। तो दोस्तों यहाँ से बढ़ते हैं हम अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ। और बेडरूम में एंटर करने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हमारा दरवाज़ा आ जाएगा जो कि अगेन 8 फीट की हाइट का रहने वाला है। ग्लॉसी आपको यहाँ पर लुक्स मिलने वाली है, वेट आपको जो है यहाँ पर सारी की सारी पॉलिश आपको मिलेगी। और अंदर आते हमारे पास जो जगह यहाँ पर आ जाती है वो 13 फीट की आ जाती है, तो काफ़ी अच्छी खासी जगह है। बेड लगाया हुआ, आप सीलिंग की तरफ देखेंगे तो आपको वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा काम मिलेगा। कंसील लैंप्स आपको मिलेंगे, थीम लैंप्स आपके पास हैं। पूरा प्रॉपर 6 6.5 का बेड लगाने के बाद आपके पास जो जगह है वो पूरी प्रॉपर आपको मिल जाती है। और सामने की तरफ हमने टीवी पैनल को लगाया और टीवी पैनल लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान रखा कि आपको चलते फिरते यहाँ पर कोई दिक्कत ना आए।
स्टोरेज आपको पूरी प्रॉपर मिलेगी यहाँ पर, लुक्स आपको अच्छे मिल जाएंगे। ड्यूल टोन हमने हर जगह पर रखा है। और इसी के साथ मिलता जुलता जो है लुक के साथ आपका जो है यहाँ पर बड़ी सी वार्डरोब जो कि सीलिंग की हाइट तक है, और इसको फुल बनाया है ताकि आपके पास जितना भी सामान हो या फिर स्टोरेज जो है आपकी वो कोई भी चीज़ बाहर रहे ना। यूजुअली जब घर की हम बात करते हैं तो वहाँ पे कई बार ये चीज़ें हमारी मिसिंग हो जाती हैं, जो स्टोरेज होती है वो हमारी कहीं ना कहीं मिस हो जाती है, वो यहाँ पर नहीं होगी आपकी। मैक्सिमम स्टोरेज आपको यहाँ पर मिलने वाली है। आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े कैबिनेट आपको मिलने वाले हैं यहाँ पर, और सेम यही पैटर्न आपको यहाँ पे मिलने वाला है, सो that आपके जितना भी सामान है बहुत आराम से यहाँ पर आए। इसके अलावा ऊपर आप देख रहे हैं वहाँ पर भी आपको मिल जाएगी स्टोरेज के लिए, और नीचे जो है यहाँ पर भी आपके पास जो है स्पेस आपको पूरी मिल जाती है, स्टोरेज की कोई कमी नहीं रहने वाली है। और हमने यहाँ नीचे जो है पूरे प्रॉपर बूट्स लगाए हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, मॉपिंग करते हैं या फिर झाड़ू लगा रहे हैं तो कोई बिना किसी दिक्कत के आप बड़े आराम से यहाँ पे साफ़ सफाई कर सकें। और क्योंकि हम यहाँ पर ड्रेसिंग वाला काम नहीं कर सकते थे तो हमने ड्रेसिंग वाला जो यूनिट है उसको यहाँ पे सेट किया और इसको वॉल माउंट कर दिया, और बड़ा काफ़ी है, अच्छे साइज़ का आपको मिल जाता। तो ये तकरीबन जो चीज़ें आप ये देख रहे हो ये प्रीमियम घर के हिसाब से डिज़ाइन होती हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं वॉल माउंट जो करना होता है वो हर जगह नहीं होता, यूजुअली नीचे स्टेप्स लगाए होते हैं तो ज़्यादा खर्चा नहीं होता, लेकिन इसको वॉल माउंट करने के साथ लुक तो इसकी अच्छी आती ही आती है और साइज़ में भी बिल्कुल लुक जो है वो बढ़ जाती है। स्टोरेज आपको पूरी प्रॉपर मिलने वाली है। और इसके साथ जो है यहाँ पर आपके पास एक विंडो है जो कि फुल साइज़ की है, और इस विंडो को आप दरवाजे की तरह यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे हमारे पास जो है दूसरे बेडरूम से दरवाज़ा यहाँ पर आपको मिल जाएगा आपके वॉशिंग एरिया की तरफ जाने के लिए। तो पहले मैं इसको बंद करता हूँ। आप यहाँ से समझ सकते हो कि वेंटिलेशन जो है आपके घर के अंदर कितना अच्छा रहने वाला, लाइट सारा दिन रहने वाली है, हवा जो है पूरा दिन आपको फ्रेश मिलने वाली है। और इसके साथ जो आपका वॉशरूम रहेगा वो आपको अटैच मिल जाएगा, और वॉशरूम जो है ड्यूल टोन के साथ आपको मिलने वाला है। एक अच्छी लुक्स तो मैं कहूँगा ही कहूँगा, एक अच्छा काम भी मैं इसको कहूँगा, क्योंकि एक क्वालिटी वर्क जो होता है देखकर ही समझ आया था, वो चीज़ें आपको यहाँ पर नजर आने वाली है। एक अच्छा सीलिंग डिज़ाइन, उसके बाद एक अच्छे पैटर्न की टाइल्स जो आपको चारों तरफ यहाँ पे नज़र आ रही हैं, जो कि 4-4 फीट की आपको मिलती है। पूरी प्रॉपर एक वैनिटी आपको मिल जाती है। और सिंक का आप लेवल देखिए, जो सिंक होते हैं तकरीबन इस सेगमेंट के अंदर ये ऐसे सिंक मिलते नहीं हैं, तो यहाँ आपको बिल्कुल ऐसे यही सिंक मिलने वाला है और स्टोरेज के साथ। इसके अलावा हमने जो है छोटी छोटी यहाँ पर डिज़ाइंस दिए हैं जिनको आप एज अ स्टोरेज भी यूज़ कर सकते हैं। वैसा लुक्स के लिए तो अच्छे लगते ही लगते हैं ये। बड़ी विंडो आपको पूरी मिल जाएगी यहाँ पर, और जो सीट है आपकी वो आपकी वॉल माउंट रहने वाली है। और जितनी भी सैनिटी है, बाथ फिटिंग्स है, जो भी है, वो सारा आपका जो है जैगवार की तरफ से रहने वाला है। और सिंपली जैगवार की बात नहीं कहूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं डिज़ाइन आपके बिल्कुल डिफरेंट है, वो एक लेवल के हिसाब से यहाँ पर डिज़ाइन किए गए हैं।
तो दोस्तों यहाँ से वापस की तरफ आते हैं। तो दोस्तों जैसे सेक्टर 123 की मैंने आपको बात की है, मोहाली सेक्टर 123 जो कि एयरपोर्ट रोड के बिल्कुल ऊपर आ जाता है और काफ़ी अच्छी लोकेशन है और एक ऐसा सेक्टर है जो आपका एयरपोर्ट रोड के ऊपर तो आता ही आता है, आपकी कनेक्टिविटी हर तरफ से यहाँ से रहती है। आपके घर से चंडीगढ़ का जो डिस्टेंस रहता है महज 5 किलोमीटर का रहता है। इसके अलावा जो IT park Mohali है वो भी आपका सिर्फ 5 किलोमीटर का रहता है। एयरपोर्ट आपके घर से महज आपका 16-17 किलोमीटर का डिस्टेंस रहेगा, कोई ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है। चंडीगढ़ का बस स्टैंड होगा वो आपका 7-8 किलोमीटर्स के राउंड आ जाएगा। इसके अलावा खरड़ ग्रेटर मोहाली या फिर मोहाली का जो बस स्टैंड है वो आपको 3-3 किलोमीटर या 4 किलोमीटर के अंदर आ जाएगा। तो कोई भी चीज़ आपके घर से दूर है ही नहीं है। इसके अलावा आपके घर के आसपास तकरीबन 1.5 किलोमीटर के अंदर आपको 3 या 4 स्कूल्स यहाँ पर मिल जाएंगे। तो हर चीज़ पास में है, मार्केट आपको पास मिल जाती है, हॉस्पिटल आपको पास मिल जाता है। तो अगर आप नहीं चाहते कि मैंने गाड़ी उठानी है तो आप चल के भी हॉस्पिटल, स्कूल, मार्केट ये सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम कवर करते हैं अपने सेकंड बेडरूम को। अगेन हमारे पास एक अच्छे फ्रेम के साथ पूरा 8 फीट की हाइट के साथ हमारा दरवाज़ा होगा और उसी हिसाब से हमारे पास बड़ा एक बेडरूम आ जाएगा जो कि 13 फीट की साइज़ के साथ आएगा। एक अच्छा डिज़ाइन हमें सीलिंग पर अगेन यहाँ पर मिलने वाला है। पूरा प्रॉपर आपको जो है कंसील लैंप्स बॉर्डर के ऊपर एक अच्छा जो है कवरिंग की हुई आपको मिलेगी यहाँ पर टीक के साथ। और नीचे की तरफ जो है लाइट आपको पूरी यहाँ पर नजर आने वाली है। एक अच्छे शेड के साथ वॉलपेपर आपको पूरे बैक पे मिलने वाला है। और इस वॉलपेपर के इस तरफ जो अगर देखते हैं तो आपको जो वार्डरोब अगेन पूरी मिलेगी। आप देखें यहाँ पर शेड कितने अच्छे यूज़ किए गए आपके, बिल्कुल अलग शेड्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। अगर इनकी फेस फिर भी आपको लगता है कि हमने कलर्स की चॉइस हमें अपने तरीके से चाहिए तो वो हम कर देंगे, कोई फिक्र की बात नहीं है। और ठीक आपका जहाँ बेड लगेगा, बेड के सामने आपके साथ बड़ा सा एक टीवी पैनल होगा ताकि आराम से आप जो है अपना टीवी लगा सके, शाम को घर पहुँचने के बाद हर चीज़ का पूरा मज़ा ले सकें। और इस तरफ जो है आपका अगेन हमने जो ड्रेसिंग एरिया वो आपको पूरा दिया है, कंप्लीट है, स्टोरेज के साथ है। आप देखेंगे साइड पे भी आपको स्टोरेज मिलेगी, नीचे भी आपको स्टोरेज मिलेगी। कहीं पे ऐसा नहीं है कि आपके स्टोरेज को ख़त्म करके हमने कोई और चीज़ यहाँ पर डाल दी हो या फिर खर्चा बचा लिया हो, बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और वॉशरूम आपको अगेन जो है वो अटैच मिलने वाला है और एक ग्रे टोन, एक लाइट टोन के साथ आपको मिलेगा। अगेन मैं कहूँगा इसकी लुक जो वाकई काफ़ी अच्छी है। मुझे नहीं लगता कि आप वॉशरूम को देख के परेशान होंगे कभी भी। जैसे कई बार होता है बच्चे कहते हैं मुझे सुबह नहीं नहाना, मुझे आज स्कूल नहीं जाना, नहाना पड़ेगा फिर जाना पड़ेगा, तो वो काम शायद यहाँ पर नहीं होएगा। तो एक अच्छा टोन आपको टाइल्स का यहाँ पर मिल जाता है, कलर टोन आप देखेंगे। उसके बाद सीलिंग डिज़ाइन आप देखिए तो वहाँ से सीधा नीचे की आपका जो सिंक है वो एक अलग लेवल का आपको मिल जाता है। कंप्लीट वैनिटी बड़े प्रॉपर लुक्स के साथ आपको मिल जाती है। वैसे ही आपकी जो सीट है उसको वॉल माउंट यहाँ पर किया गया है। तो हर चीज़ को बड़े अच्छे वे के साथ यहाँ पर डिज़ाइन किया ताकि आप जब भी अपने घर के अंदर आए आपके मन से जो आवाज़ आएगी वो वाव वाली फीलिंग आनी चाहिए। आपको एक जो पॉजिटिव वाइब्स होती है वो आपके घर के अंदर आपको आनी चाहिए।
और यहाँ से बढ़ते हैं हम अपने बाहर वॉशिंग एरिया की तरफ। वॉशिंग एरिया में भी आपको जो है वायर मैश और दूसरा दरवाज़ा आपको दोनों मिलने वाले हैं और काफ़ी अच्छी जगह आपको यहाँ मिल जाएगी। इजीली वॉशिंग और क्लोथिंग दोनों आप यहाँ पर कर सकते हैं। पीछे से देखेंगे तो लाइट आपको पूरी आने वाली है यहाँ पर, सनलाइट आपके घर के अंदर। तो दोस्तों नीचे वाले जो एरिया है वहाँ पर हमने 2 बेडरूम हॉल किचन को पूरा प्रॉपर डिज़ाइन किया ताकि एक न्यूक्लियर फैमिली आराम से रह सके। तो इन केस जैसे हमें लगता है कि हमने ऊपर वाला एरिया है रेंट आउट करना है, क्योंकि हमारा घर जो है वो एयरपोर्ट रोड के पास है तो हमें रेंटल अच्छा मिलेगा, या फिर हमारा घर जो है वो IT park के पास है तो रेंटल हमें अच्छा मिलेगा। तो उस हिसाब से हमने स्टेयर्स को यहाँ पर बाहर से रखा जहाँ पर ग्रेनाइट आपको मिलेगा, प्लस स्टेनलेस स्टील की रेलिंग आपको यहाँ पर मिल जाती है। और रेंटल दोस्तों यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा अगर एप्रिसिएशन की बात देखी जाए तो वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी है, क्योंकि एरिया या भी डेवलपिंग है तो उस हिसाब से भी अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छे खासे रेट्स जो हैं यहाँ पर रिवाइज होते रहते हैं। बहुत ही कम टाइम के अंदर काफ़ी अच्छी एप्रिसिएशन यहाँ मिल जाती है। तो अगर किसी को लगता है कि आपको कि हमने लेकर छोड़ देना है कुछ देर के लिए, तो आप इसको रेंट आउट कर दीजिए, उसके बाद इसके बड़े अच्छे खासे आपको मिल जाएंगे। तो वो तो बैठ के मलाई खाने वाला काम वो आपको यहाँ पर आराम से हो जाएगा। तो इसके साथ अब आपका ये फ्रंट जो हम नीचे से देख रहे थे, तो पिलर है ये पूरा ऊपर से नीचे तक, जिसको टाइल के साथ कवर कर दिया गया। उसके बाद अगेन यहाँ पर टाइल वर्क आ गया, एक बड़ी विंडो। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे पाइप्स के साथ डिज़ाइन आपको मिल जाता है। और यहाँ पर हमारी फ्रंट रेलिंग जो कि स्टेनलेस स्टील और ग्लास के साथ आपको मिलती है। और दोस्तों स्टेयर्स वाले एरिया में भी आपको जो है ऊपर एक अच्छा डिज़ाइन पूरा मिल जाता है सीलिंग के ऊपर। तो कहीं पर ऐसा नहीं है कि सीलिंग डिज़ाइन जो है वो सिर्फ बेडरूम्स के अंदर करके छोड़ दिया गया, यहाँ पूरा चीज़ हर चीज़ को कवर किया गया है। और अगेन ये टाइल वाला पैटर्न जो है आपके फर्स्ट फ्लोर के एंट्रेंस तक आपको फॉलो करता है। तो ओपन करते हैं, यहाँ पर भी हमें सेम पैटर्न के साथ एक डोर मिलेगा जो हमने नीचे देखा था। तो एंट्रेंस करते हैं, हमारे पास सबसे पहले हमारा एक बेडरूम आ जाता है जहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी स्पेस हमें मिल जाती है। सीलिंग पर एक अच्छा डिज़ाइन हमें मिल जाता है और एक अच्छा लुक्स के साथ आपको जो है यहाँ पर टीवी पैनल मिल जाता है। अगर आप ध्यान से देखो तो आपको कुछ कुछ मार्बल वाली लुक जो है यहाँ पर नज़र आने वाली है। ड्यूल डोर हमने यहाँ पर भी रखा है और इसके अलावा जो आपके जो वॉल है वो आपको एक अच्छे लुक्स के साथ आपको मिल जाएगी जहाँ पर आपका बेड लगने वाला है। तो आप उम्मीद लगाइए कि सुबह उठते हैं हम दरवाजे से, सॉरी अपनी खिड़की से पर्दा हटाते हैं तो बाहर का नज़ारा और बेड आपका पूरा लगेगा। उसके बाद यहाँ पर आपके पास जो है पूरा प्रॉपर ड्रेसिंग एरिया आपको मिल जाएगा जहाँ पर स्टोरेज आपके पास पूरी प्रॉपर रहने वाली है।
और इसके साथ हमारा जो है ड्रेसिंग एरिया, सॉरी आपका जो है वार्डरोब्स, अगेन मैं इसे ड्रेसिंग एरिया कह सकता हूँ, सीलिंग की हाइट तक आपको जो है पूरी मिलने वाली है। और प्लस यहाँ पर आपका जो है किचन, सॉरी वॉशरूम आपको मिल जाएगा। टोन आपको काफ़ी अच्छे मिलते हैं। पूरे घर के अंदर जो कलर्स है उसका पूरा ध्यान रखा गया, कहीं पे भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपको कोई कलर जो वो आउट जा रहा है, लेस है, बाहर जा रहा है, कहीं चीज़ कोई अलग हो रही है, वैसा बिल्कुल भी नहीं। और इसके बाद दोस्तों ये वाला जो एरिया है ये हमने कुछ हाफ पे छोड़ा है, क्योंकि यूजली ये वाला जो एरिया होता है या तो स्टोर बनता है, अगर कोई रेंट आउट करता तो ही ये किचन बनता है। अगर आपको लगता है कि किचन बनाना है तो हमने टैप्स की प्रोविज़न यहाँ पे पूरी दी हुई है, आउटलेट आपका लग जाएगा, बहुत आराम से आपकी किचन यहाँ पे बन सकती है। अदरवाइज़ इसको स्टडी रूम या स्टोर के अंदर ही बनाया जाता है, यूज़ किया जाता है, और या फिर इसको पूजा स्पेस जैसे भी आपको लगता हो। और ऊपर जो है आपको सीलिंग डिज़ाइन यहाँ भी पूरा प्रॉपर मिलने वाला है। और इसके साथ हमारे पास दरवाज़ा है जो हमें ले जाएगा हमारे ओपन टेरेस की तरफ। और टेरेस पे हमारे पास खुली जगह है, काफ़ी अच्छी खासी स्पेस है। और आप इस एरिया का पूरा मज़ा लेने वाले हैं, पूरी सनलाइट का एंजॉय करने वाले हैं। तो वॉशिंग क्लोथिंग अगर यहाँ पे करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, बड़े आराम से आप यहाँ पे धोना सुखाना सब कुछ बहुत आराम से कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे बचपन में किया करते थे, घर पे हमारे कनक आया करती थी, उसको धोकर ऊपर रख दिया करते थे मुझे भी बिछा के, वैसा कोई काम है तो वो भी आप बड़े आराम से यहाँ कर सकते हैं। अचार डालना है या कुछ करना है, चलिए वो बातें अलग है, हम नहीं वहाँ तक जाएंगे, बचपन की यादें हैं वो। तो वैसे आपके पास यहाँ पर जगह काफ़ी अच्छी खासी है, आप इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर सनलाइट को। और स्टेयर्स हैं जो आपको ऊपर छत की तरफ ले जाती हैं, यहाँ पर आपका वाटर टैंक होगा। और लगता है कि आपको हमने इसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करनी है तो ये वाला पूरा फ्लोर और इसके ऊपर एक पूरा फ्लोर, मतलब कि 2 floors तक आप पूरा और कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। ग्राउंड फर्स्ट सेकंड तीनों कंस्ट्रक्शन यहाँ पर अलाउड है, तो आप कर सकते हैं। तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर कीजिए अगर Video अच्छी लगी हो, मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। सुझाव है हमारे लिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं, घर के बारे में कोई बात है वो हमें ज़रूर बताएं। और इसके अलावा आपको लगता है कि घर के अंदर कोई चीज़ है जो आपके हिसाब से अलग होनी चाहिए थी या कुछ और बेहतर हो सकता था, तो वो भी ज़रूर बताएं। उम्मीद है Video अच्छी लगी है, लाइक ज़रूर कर दें, दोस्तों का शेयर कीजिए। नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। घर के बारे में कोई जानकारी चाहिए नीचे दिए हुए नंबर पर कभी भी कॉल कर सकते हैं, या फिर नीचे डिटेल्स में आपको डिस्क्रिप्शन पूरी मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। फिर मिलेंगे एक और खूबसूरत घर के साथ, ये वादा रहा। तब तक के लिए सत श्री अकाल।